एलो गाईज एन मेलकम बैक टो माच चैनल तो क्या हाले सबके मैं हूँ आपका दोस्ट वापने लेकर आया हूँ आपके लिए करियर मोड सीरीज में एक और नए एपिसोड तो चल यह शुरू करते हैं तो हमने लास्ट देखा था कि हमने उनको अलाउट किया था ट्रिपूरा के टीम को पहले इनिंग्स में यह राउंड का स्कोर का 210 पे अलाउट हुए थे जिसमें से हाइस्ट विकेट टेकर वन सगें हम लोग बने पांच विक्टे हमें मिले ठाकपूर ने लिए दो विकेट लिए अग्वाल करने और एक विकेट मिली दोवल कुल करनी को अब आगे हमें बैटिंग करनी एस इनिंग्स में जहां पर हम उतर रहे बैटिंग करने 11 बैचस खेले हमने 1140 मैच मार दी हमने 11 मैचस में और पहले ही मीडियम पेसर आते हुए हाई हाल टीम के पस मीडियम पेसर ही काये पड़ा हमको समझ में नहीं आ रहा बे पहले मैं चेक कर लो मेराजिकर्टी सही है कि नहीं हादास्ट yes legend hardest default हब हादेस्ट है कोशिश करते थोड़ा सेट होते उसके बाद खेलने के कोशिश करते पर यह शॉट उसे बीचिए ना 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 नहीं भागना रहन दे भाई जब तक वो भाग के आएगा तब तक मैं पहुंचू भी ना शायद अब एटेबी को इंसाइड एज और बाउंडरी जाएगी पहली हमारी कुछ खास अच्छी बाउंडरी नहीं कह सकते इसको लेकिन ठीक है बाउंडरी जैसे भी मिले वाई शी छोड़ दे भाई रिक्स ना लेना है इनकी बॉल पॉस्टे पॉस्टे एक तो सालो लग जाते यार दिमक का लमसूनिया उदर ही हो जाते एनी अधर बॉलर और इस वूड़ आप गाउंडरी गाईस शॉट अरली टाइमिंग बट कोई बात नहीं जब तक रन मिल रहे तब तक सब कुछ जायज है कीपा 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 वो तो एजी लिए आ जाएंगे क्या तीसरा मिलेगा और नहीं लेना जाने दो फुल पट्टी बोलते इसको फुल पट्टी जेना वो ए लग गए होते भाई एक तो मीडियम पे सरी आई ये भाई बच गए थैंक्यू भाई बीच में आय तू नहीं तो मैं रन आउट होता है चार के बाद 20 बिना के से नुक्सान के भाई बच गए अरली लगा था ये भी टाइमिंग नीचे टपा लग गया भाई इसका ओवर खेलके निकालता हो भाई बस हो गया मेरे पर नहीं ओके क्या पता आप शायद रन मिले वा बेटे कब मार रहे है भाई मैने कब दिया इसका इतना लेट रियक्शन भाई गजब शॉट नहीं चलेगा रन मिलेगा कैसे भी वाई से चलेगा आठ ग्यारा बॉल में उननी से किस बॉल में ये नॉट गोइंग बैड चलो अच्छी बात है ये ये क्या खेल रहा है भाई और कितना जल्दी खेलू मैं टाइमिंग ही सही ना हो रही बे कहीं से भी ये लॉब या अरली हो गया वा बैटी भाई अगर हलका सा लेट होता तो हम इगर नहीं फिगर हो जाते मरा फिगर बिगड़ दाता चौट ये भी अरली लेकिन वा बाउंडरी तो गई कोई दिक्कत नहीं ये तो एजी बाउंडरी है वो भी नहीं गई सिंगल के साथ ओवर समप छे के बाद 32 बिना के से नुकसान के यहां पर बढ़िया बल्ले बाजी हो रही है यहां पर सरकार भाईया वापिस और खोच वोड़ दो भाई इसको क्या खेलने के बिनाट पो पहलेंगे ना पर टेंशन नहीं है पहले क्यों नहीं भागाई है गजब शॉट बे बाउंड रहते हुए एक और बस टेंटेटिव नहीं होने मेंको भाई मेरे एंड पर क्यों त्रो करने तुमको बार बार उदर त्रो करो रोईट शर्मा को आउट करो बड़े दिक्कत वाले दो गे यार ये दूस्त लोग बार बार मेरे को याउट करने देखते यार शॉट भे भाई इनके लिए तो हम नाइट मेरे भाई पिनर्स को तो आपन ना चोड़ेंगे पेलेंगे पूरी तरीके से इस वेल प्लेस गुट टाइमिंग में बाउंडरी ना जारी सही है ओके टाइमिंग में बाउंडरी ना गई वा बेटी स्कैमूर इसे बैटिंग करने को इसके सामने बैटिंग करने पचास की पार्टनर से पोनने आरी है चैट बहुत ही बड़ी आतरीके से शॉट आइडियल लगे भाई जीजी चार बार रिपले देखूंगा भाई शॉट कम है आइडियल शॉट मारा है मैं ना इडर चार रन भाग लिए वा वा जीजी रनिंग फिफ्टी पार्टनर्शिप गर पे गर पे क्या आज हमारा स्कोर बड़ा बन पाएगा भाई भाई इसको क्यों मेरे को स्ट्राइक देना यार बार बार समझ में नहीं आता यार बजलियो अच्छे से बजलियो भाई हाँ इससे नौ के बाद 56 बिना किसनुफसान के भाई आ जाओ स्पीनर भाई या तुमारे इंतजार में रहते हम तो खेलने के लिए हमेशा शॉट पकर के दिखाओ कोई एक इस साइड भी तो लगना चाहिए न भाई लेकिन इस साइड नहीं लग रहा है टाइमिंग साइड दो रन मिल जाएगा इजिली 46 पे पहुचे 35 गेंदो में हम लोग क्या एक बाउंडरी मिलके हम जल्दी से 50 पूरा कर पाएंगे भी येस पूरा कर पाएंगे जरूर कर पाएंगे भाई बहुत दिनों बाद 50 आते हुए हमारे आड बाउंडरियों के साथ बाउंडरी भाई गजब शॉट बाई स्पिनर तो लग गए बाई स्पिनर के तो हम ना चोड़ेंगे पिनर को पूरा लाल करके चोड़ेंगे क्योंकि मीडियम पे सा रन नहीं दे रहे स्पिनर को बिल्कुल ना चोड़ रहा है मैं बाई मीडियम पेसर को मैं आहां फिंगर स्पिनर जैब बाद बाई लेट हो गया यह बाई यह जिस अब चण्रूण प्रेट को ना चोड़ेगा बाई पिनर इस मैं इस प्रेंट क्या बोलता है सच्छू स्पिनर इज माई केक विट रेड चेरी उन टॉप जब जब स्पिनर आएगा मैं एग्रेसिव के लेगा भाई मीडियम पेसर्स पर ना खेलूंगा जाला बॉली ना पॉच्छता उनका टाइमिंग लगाने के लिए साही से ये भी खेल सकता था अब जाता तो रिवर्स केल लेता अब जाबा हाइट हाइट कोई दिक्कत ना है बाई चलो अच्छे ओवर आया यह भी यह भी साही ओवर आया हमारे लिए काफी इस पिनर है तो कोई टेंशन ही नहीं है भाई करियर गौन हो गया मेरा बाई पचास पर हट 65 पर आउट होते हुए हम अभी एक अच्छी पार्टनर्शिप कोई करवा दो यारोई चर्मा ने सेंचुरी मार दी और नीचे अच्छी पार्टनर्शिप क्या बात है भाई तो यह इनिंग्स भी खतम होते हुए हम मिलते आपको अगले इनिंग्स में अगले एपिसोड में देखेंगे अगले इनिंग्स हर एक इनिंग्स में एक में हर एक एपिसोड में एक इनिंग्स खतम करने का कोशिश चल रहा है मेरा तो अगले एपिसोड में हम लोग इसकी तीसरी इनिंग सेलेंगे ये मैच की, अभी के लिए चलते हैं, तब तक के लिए सायोनारा.